हेलो फ्रेंट्स, वेलकम टु शिवानिस किचन आज मैं आप लोगों को कुल्थी दाल खाने के पायदू के बारे में बताऊंगी दाल को प्रोटीन का बैस सोर्स माना जाता है कई लोग शरीद में प्रोटीन की कमी को पूरा करने के लिए अरहर दाल, मसूर दाल, ओड़त दाल, चना दाल और मतर दाल जैसी दालों का सेवन करते हैं लेकिन क्या आपने कभी कुल्थी दाल के बारे में सुना है अगर नहीं तो बता दे कि ये बहुत फेमस ना होने के कारण जाद तर लोग कुल्थी दाल के गुणों से अंजान है जबकि कुल्थी दाल प्रोटीन का एक बहतर सोर्स ही नहीं बलकि कई घंबीर विमानियों से लड़ने में भी मददगार है दरसल कुल्थी दाल की खेती जाद तर दक्षिन भारत में होती है रसम और सांबर जैसी साउट इंडियन डिश में कुल्थी दाल का जमकर उप्योग किया जाता है गहरे भूरे रंकी होने के कारण कुल्थी दाल काफी हद तक साबुत मसूर की दाल की तरह दिखती है इसका सेवन करना बहुत फायदेमंद होता है तो आईए जानते हैं कुल्थी दाल खाने से होने वाले फायदों के बारे में डायबेटीज यानि मदुमे की बिमारी जादेतर बुजर्गों में देखने को मिलती है वहीं डायबेटीज के कारण आपकी डाइट में भी काफी बदलाब हो जाता है हाला कि अपने पोश्टिक गुणों के कारण कुल्थी दाल ब्लेट शुगर लेवल कंट्रोल करने का काम करती है पोशक तत्वों से भरपूर कुल्थी दाल आपके दिल की सेहत को भी दुरुस रखने का काम करती है नियमित रूप से कुल्थी दाल खाने से दिल की बिमारियों से बचा जा सकता है कुल्थी दाल शरीर में LDL यानी बेट कोरस्टॉल को कम कर HDL यानी गुड कोरस्टॉल को बढ़ाने में मदद करती है इसलिए कुल्थी दाल का सेवन करने से कॉरस्टॉल मियंदरण में रहता है मौसम बदलने के साथी सीजनल फ्लू जैसे सर्दी, जुखाम, खासी और वुखार की समस्या आम हो जाती है वहीं कुल्थी दाल की तासीर गर्म होती है जो न सिर्फ सीजनल फ्लू से छुटकारा दिलाने में मदद करती है बलकि सर्द्यों में शरीर को गरम रखने का भी काम करती है कुल्थी दाल में भरपूर मातर में फाइबर पाया जाता है यही कारण है कि कुल्थी दाल का सेवन करने से पाचन तंदर मजबूत रहता है और कब्ज, ऐसीडिटी जैसे समस्यों से निजात मिलती है अगर आप मुटापे से परेशान हैं और बजन कम करने में जुटे हैं तो कुल्थी दाल आपके लिए काफी मददकर साबित हो सकती है कुल्थी दाल के सेवन से आप असानी से मुटापा कम कर सकते हैं कुल्थी दाल में टेनिंस, फ्लेवनोइट्स और फैनूलिक एसेड पाया जाता है ये एसेड गुर्दे की पत्री को गला कर खत्म करने का काम करता है जिससे ये बिमारी हमेशा के लिए खत्म हो जाती है शरीर में High Euric Acid को कंट्रोल करने में भी कुल्थी की दाल कमाल का असर करती है जो लोग पाइल्स की सबस्य से जूज रहे हैं उनके लिए कुल्थी दाल का सेवन करना फायदे मन्द हैता है इसके लिए वे रात में कुल्थी की दाल को पानी में भीगो कर रख दे और सुबा उठने पर उसका पानी पी ले ऐसा करने से पायल्स के दर्ट में काफी राहत मिल जाती है साथी रेक्टम की नसों में सूजन भी कम हो जाती है महिलाओं को मासिक पीरियर्ट्स लुकोरिया समेथ कई विमानियों से जूजन पड़ता है खास कर हर महिने होने वाली पीरियर्ट्स उनके लिए बेहत दर्ट भरे होते हैं इसकी वज़ा से उनमें आईरन की कमी हो जाती है जिससे शरीर में ठकावट और कमजोरी रहने लगती है इस कमी को दूर करने के लिए आईरन से भरपूर कुल्थी की दाल का सेवन करना चाहिए इस दाल के सेवन से शरीर में आईरन के साथ ही खुन की मात्रा भी बढ़ने लगती है तो दोस्तों अगर आप लोगों को मेरे ये वीडियो थोड़ा सा भी हल्पुल लगा हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए रधने बाद